जी स्टूडेंस के question number 2 देखें, write all proper subsets of the given sets, इस question 2 में हम लिखेंगे all proper subsets, इस question में आपको subsets का तो पता है, लेकिन proper subsets का नहीं पता, तो इसलिए पहले हम इस set के all subsets लिखेंगे, इस one part में, अब इसके कितने all subsets बनेंगे तो वह हम फार्मूले से चेक का लेंगे, 2 की बाव सर्फ 4, क्योंकि 2 को 2 times multiply करेंगे तो 4 आता है, अब इस set के हम all subsets लिखेंगे 4, जिनके 4 इसके subset बनेंगे, अब यह देखें, इसके all subsets बन गए, 1, 2, 3, 4, अब इन में से पहले इसके यह 3 proper subsets हैं, तो यह जो same है, यह वाला improper subsets है, इस set का, अब आप समझेंगे proper subsets किसे कहत हैं, इसके लिए आप यह पहले तीन set में से कोई एक set देखें, यह वाला, इसमें एक element है, यह वाला पूरा set इस set में है, यह वाला पूरा set इसमें नहीं है, यह वाला पूरा set इसमें नहीं है, यह वाला set इसमें नहीं है, तो इसी को हम proper subsets कहते हैं, यह वाला set उसमें है, यह वादा पूरा इसमें नहीं है यानिकि इस सेट के सारे इसमें है और इस सेट के सारे इसमें नहीं है इसलिए यह प्रोपर सबसेट है यह तीनों और इसके आगे यह दिखें यह प्रोपर सबसेट नहीं है यह प्रोपर सबसेट है क्योंकि इसके सारे इलिमेंट उसमें है और उसके सारे elements इसमें हैं, ये दोनों set सेम सेट हैं, तो इसलिए ये दोनों एक दूसरे के improper subset होगे, तो इन में फिर इंप्रोपर सेट हम नहीं लिखेंगे, ये तीनों ही proper set answer में आएंगे, तो इसमें ये last वलगा set हमां खतम कार देंगे, ये इसमें नहीं आएगा, बस ये answer लोगा अब इसी तरह हम इस पार्ट के भी परॉपर सबसेट लिखेंगे इस साइट कर पहली हम देखें कि कितने सबसेट होंगे तो की पंपर हम क्या लिखेंगे वान क्योंकिbased व مش。 इसमें वान एने में तो इसकाफ्छा राएगा डू नविसके टू सबसेट होगा और यह जो same set है यह improper है लेकिन इसमें improper नहीं आएगा तो इसका यह कही proper subset होगा यह खाली set अब इसी तरह पहले इसके भी हम all subsets बनाएंगे तो कितने बनेंगे टू की बाब हम पहले लिखेंगे 3 क्योंकि इसमें 3 elements हैं तो 2 की बाब 3 लिखेंगे तो answer आएगा 8 2 को 3 times multiple करते हैं तो 8 answer आता है अब 8 subset इसके बनेंगे अब इस set के देखें यह मैंने सारे subsets लिख दी है 8 1 2 3 4 5 6 7 8 यह 8 subset बन गए अब हमें यह पहले 7 proper subset हैं और यह last बला जो same है यह improper subset है तो इसमें यह improper subset नहीं लिखेंगे तो बाकी इसके proper set होंगे यह इसके हम काट देंगे इसको अलाफिस